हेलो दोस्तों, welcome to my channel Civiconcept. दोस्तों ये जो video है इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा जो भी हमने पाइप कंडक्ट जो है दोस्तों, हमने वेंट छोड़े थे। जब हमने बीम, मैंने आपको ऊपर बताया था कि जब हमने स्लैब और बीम कास्ट किया था तब हमने पाइप के जो वेंट छोड़े थे, राइट, वही वहां से हमारा मेन बोर्ड होगा जो मैंने आपको इसके पहले video में बताया था। अभी ये वेंट है उसके द्वारा क्या करेगा, जो भी हमने ब्रिक वर्क किया है उसके अंदर जो थोड़े से मतलब कैविटी बना के हम लोग जो पाइप है उसका कनेक्शन देख रहे हो कि आप इस तरह से आप कनेक्शन देंगे। ये आप देख सकते हैं ये जो पीवीसी का पाइप है, राइट, यहाँ पे पूरा जो हमने कैविटी बना के उसको अंदर फिक्स कर दिया। इसके ऊपर से प्लास्टर आ जाएगा, जो मैंने इसके पहले video में आपको बताया कि ये पूरा का पूरा क्लोज हो जाएगा। मतलब आपके घर में कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं होगा जहाँ पे आप वायरिंग आपको दिखेगी, राइट। यहाँ पे भी सेम, जहाँ पे हमने बीम में से जो वेंट निकाले थे, मैंने दो वेंट आपको बताए थे, राइट, तो वो आपको दिख रहा होगा कैसे मैंने यहाँ से उन लोगों ने पास किया है, ओके। तो ये देखिए ये पीवीसी का पाइप है, राइट, 1 इंच का शायद होगा, 1-1.5 इंच का पाइप है जो हमने इलेक्ट्रिकल जो कंडक्ट है उसको पास करने के लिए, ठीक है। और सभी जगह पे कुछ ऐसा ही दिखेगा।
વાયર નાખી ના.
हाँ मतलब हाँ, ऑलरेडी यहाँ पे देखिए ये जो एल्यूमिनियम का जो वायर है, राइट, उसको पहले से अंदर से डाल के रखा है। इसके अंदर से हम क्या करेंगे, वायर को यहाँ पे ये करेंगे और ये जो वायर है वो तार जो है वो खींच लिया जाता है। जो अपनी जो वायर होती है, राइट, उसको यहाँ पे बांध कर उसको खींच लिया जाता है। मतलब ये वायर हमारा पूरा ऊपर तक पास हो जाएगा, राइट। तो ये जो है पहले से यहाँ पे डाल के रखिए, ये शायद आपने नहीं देखा होगा, बट पाइप के अंदर पहले से एल्यूमिनियम जो वायर है वो डाल दिया जाता है, ओके। और इस तरह से वो पास किया जाता है बीम के अंदर से ऊपर के फ्लोर के लिए। और यहाँ पे भी आप ये रूम है, यहाँ पे भी आप देखोगे तो यहाँ पे भी एक वेंट आपको दिखेगा, ओके। और ये रहा, यहाँ पे भी बीम के अंदर से जो पाइप आया है उसके द्वारा जो कनेक्शन दिया गया है वो आप देख सकते हो, ओके। और बाद WC यहाँ पे भी एक वेंट जो है, मतलब पूरा का पूरा एनक्लोज होता है। कुछ भी आपको घर में इलेक्ट्रिकल जो वायर है वो आपको नहीं देखेंगे। लेटेस्ट construction जो होता है उसके अंदर यही एडवांटेज है। दूसरी बात है कि हम ब्रिक यूज करते हैं जिसके अंदर कैविटी बनाना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, जबकि अंदर इसके अंदर कैविटी बनाना तो बहुत जल्दी से वर्कर जो है वो बहुत जल्दी से ये काम कर देता है, राइट। और जब ब्रिक मशीनरी होता है तो हमें मशीन यूज नहीं कर सकते, पर इसके अंदर आप मशीन यूज करेंगे जो कटर मशीन है उसके द्वारा आप ये बहुत जल्दी से ये कैविटी आप बना सकते हैं और उसका जो फीलिंग है वो भी बहुत अच्छा होता है। जबकि ब्रिक में जब हम गिराते हैं तब शायद उसमें बहुत जितना हम चाहिए उससे ज्यादा उसके अंदर कैविटी बन जाती है, उसको फिर हमें मोटर से भरना पड़ता है, राइट। तो ये दोस्तों था इलेक्ट्रिकल कंडक्ट जो है वो कैसे पास होती है आपके घर के अंदर, उसका एक डेमो video मैंने बनाया था।
ऊपर फ्लैट बताया दोस्तों, उसका अगर प्लास्टरिंग आप कर दोगे तो वो कुछ ऐसा नजर आएगा, मतलब कुछ भी आपको मतलब बाहर नहीं होगा। देखिए जो मैंने वेंट छोड़े थे यहाँ पे पूरा का पूरा जो वो MCB board जो है वहाँ पे ये वायरिंग जो है निकाल के यहाँ पे वायरिंग भी मतलब कंप्लीट हो गया है, राइट। और जो प्लास्टरिंग है दोस्तों यहाँ पे पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया है। पर दोस्तों मैं आपको बताऊँ कि ये जो क्रैक है, राइट, जब आप प्लास्टरिंग सही से ना करें तो यहाँ पे जो क्रैक प्रोड्यूस हो गए हैं, राइट, ऐसा नहीं होना चाहिए हमारे फ्लैट के अंदर। बट कंप्लीट होके के बाद ये कुछ ऐसा नजर आएगा।
Thank you for watching my video. Please subscribe my channel Civiconcepts.